जय Hind friends, welcome to my channel. और आज हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट ऐसे टॉपिक्स के बारे में कि जो A C C one two four exams के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, उन टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। और आ, मैं फिर भी आपको एक बार बता देना चाहता हूँ कि जो आई सी का पेपर है आपका, आई सी पेपर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पेपर है, बिकॉज इसमें पास होना बहुत ही ज़्यादा मैंडेटरी है। अगर कोई बंदा चाहता है कि ए सी सी रिटर्न क्लियर करे तो सबसे पहले उसको आई सी के पेपर उसके चेक किए जाते हैं। अगर आई सी के पेपर में आप पास होते हो तो आपके आगे के पेपर चेक होते हैं। जो आपका 120 मार्क्स का है वहाँ पे आपको कम से कम मिनिमम 48 मार्क्स लेके आने हैं और उसके बाद 180 में आपको फिर देखा जाएगा। तो जो 180 वाले हैं उसमें आपको 72 मार्क्स मिनिमम लेके आने होते हैं और ये बहुत ही स्कोरिंग पोर्शन है जो कि काफ़ी हेल्प करता है और हो सकता है बहुतों के लिए टफ भी हो, तो इसका पूरा ध्यान रखना है इस पेपर का और फिर आगे बढ़ना है, ठीक है। तो इसमें हम पर्टिकुलरली टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। तो मैं अभी बात करूँगा आई सी ई के पेपर नंबर टू के बारे में, ठीक है, जो कि सब्जेक्टिव का होता है, ये 180 मार्क्स के होते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको 60 नंबर का एक ऐसे आता है, ऐसे राइटिंग, ओके। तो अभी मैं बताऊंगा आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या क्या हैं ऐसे राइटिंग। उससे पहले मैं एक बार आपको बता दूं, अगर किसी को भी आई सी के नोट्स चाहिए हों या सी जी ए टी के नोट्स चाहिए हों तो वो कांटेक्ट कर सकता है इस नंबर पे। यहाँ पे आपको नोट्स प्रोवाइड कर दी जाएंगी। अगर आपको कोई डाउट्स हैं तो डाउट्स भी आपके क्लियर हो जाएंगे यहाँ पे। और इंग्लिश का सबसे बड़ा फंडा क्या है पता है? इंग्लिश में सबसे बड़ी बेसिक चीज़ है कि आपका प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, बिकॉज इसमें कुछ नहीं है, सिर्फ प्रैक्टिस की चीज़ें हैं। आप प्रैक्टिस करोगे तो हो सकती है अच्छी लेटर, अच्छे ऐसे आप लिखने स्टार्ट कर दो, ठीक है। तो चलो फिर अभी बताते हैं हम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो फर्स्ट टॉपिक है फार्मर्स बिल। फार्मर्स बिल के बारे में पढ़ लेना आप लोग, बिकॉज अभी आपको पता है सबसे ज़्यादा बर्निंग टॉपिक है फार्मर्स बिल। फार्मर्स बिल के ऊपर आपके आ सकते हैं ऐसे राइटिंग पे, ओके। तो जब ये ऐसे राइटिंग आता है तो आपको लिखना कैसे है, बिकॉज ये साठ सिक्सटी मार्क्स कंटेन करता है, तो साठ नंबर बहुत ही ज़्यादा होते हैं, ठीक है। बट अभी इसको लिखने के लिए आपके पास क्या मटेरियल, तो सबसे पहली बात है कि ये जैसा टॉपिक है ना, इसमें भाई आपको नॉलेज चाहिए, ठीक है। अगर इनकेस वहाँ पे फार्मर्स बिल आ जाता है और दूसरा आपको क्वेश्चन दे देते हैं वो ग्लोबल वार्मिंग, तो आप इसमें एक काम कर सकते हो। मेरे हिसाब से सजेशन ये रहेगा कि आप फार्मर्स बिल की जगह ग्लोबल वार्मिंग पे लिखो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, बिकॉज इसमें आप लिख सकते हो काफ़ी काफ़ी चीज़ें। बट अगर यहाँ पे आपको नॉलेज नहीं है तो आप ज़ीरो हो यहाँ पे, यहाँ पे you will get zero, okay, farmers bill के अंदर, ठीक है। तो चलो मैं बता देता हूँ एक बार कि फार्मर्स बिल वगैरह अगर आ जाते तो लिखना कैसे इसको। अगर फार्मर्स बिल आता है तो पहले फार्मर्स बिल का इंट्रो लिखना है आपने यहाँ पे, ठीक है। फार्मर्स बिल के लिए जो आपका पहला पैरा होगा वो आपका इंट्रो होगा कि व्हाट इज़ फार्मर्स बिल, ठीक है। इसके बाद आ, आप बताना सेकंड पैरा में डिफरेंसेस बता देना, ठीक है। जो फर्स्ट फार्मर्स बिल जो पहले था फार्मर्स बिल और जो अभी का है उसके बीच में क्या डिफरेंस है सेकंड में, ठीक है। आप सेकंड पैरा इसमें कवर करना। <clears throat> उसके बाद थर्ड जो पैरा होगा आपका उसमें आप जाना उनके मेरिट्स और डीमेरिट्स के बारे में, ठीक है।
तो इनके डीमेरिट्स के बारे में थर्ड में बताना। और फोर्थ जो पैरा होगा आपका वो होगा आपका कंक्लूजन, ठीक है। कंक्लूजन को भाई थोड़ा ठीक से लिखना और आ, थोड़ा इसमें ध्यान रखने वाली चीज़ ये होती है कि एक साइड का व्यू नहीं लेना है, जो बेस्ट लगता है, जो चीज़ें हैं ओरिजिनली उनके ऊपर कंक्लूजन देना। कंक्लूजन अपने माइंड की सोच के और अपने दिमाग की सोच के और दूसरे की बात सोच के नहीं देना, जो इफेक्टफुल चीज़ है वही देना यहाँ पे, जो कि रिलेबल है वहाँ पे, ठीक है। तो ये हो गया आपके चार पॉइंट्स। तो सारों को ऐसे ही लिखना है। और इसका जो बहुत बंदों ने मेरे से पूछा सर कितने पेजेस में लिखने हैं, तो इसके लिए 150 वर्ड वो बोलते हैं, बट आप कोशिश करना दो से ढाई पेज मिनिमम लिखने के लिए इसको, ठीक है। तो चलिए इसके बाद अगला टॉपिक होगा आपके लिए यहाँ पे सेकंड इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो आई है। तो ये जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है इसके बारे में भाई साहब पूरी तैयारी कर लेना आप, ठीक है। जैसे पहले वाले में मैंने बताया कि इंट्रोडक्शन देना, उसका इंट्रोडक्शन क्या है, ठीक है। सेकंड वाले में पहले और अभी वाले में डिफरेंसेस बताना, उसके बाद में मेरिट्स डिमेरिट्स बताना कि स्टूडेंट्स का कैसे अच्छा हो सकता है इसके अंदर और क्या कमियां रह गई थी पिछले वाले में जो अभी वाले में भरपाई हुई है, पिछले वाले में क्या अच्छी चीज़ थी जिसको अभी एबोलिश कर दिया गया है, और फाइनली सेम कंक्लूजन इसके लिए। तो टॉपिक्स आपके पॉइंट सेम होंगे, ठीक है। उसके बाद तीसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका ग्लोबल वार्मिंग। ये जनरल टॉपिक्स होते हैं, ये हर बार के लिए ही काम आते हैं, यहाँ काम नहीं आया अगर इनकेस नहीं आता है तो आपके एसएसबी के दौरान कहीं ना कहीं काम आ जाएंगे ये, तो इनके बारे में पढ़ लेना थोड़ा ग्लोबल वार्मिंग के बारे में। उसके बाद जनरल टॉपिक्स ही बता रहा हूँ मैं, ये जनरल टॉपिक है, जनरल टॉपिक को जीटी से डिनोट कर देता हूँ मैं। उसके बाद एयर पॉल्यूशन हो गया, एयर पॉल्यूशन आ सकती है, ठीक है, because ये बहुत बड़ी थ्रेटनिंग है अभी के लिए, ठीक है। तो एयर पॉल्यूशन देख लेना आप लोग, ये भी जनरल टॉपिक्स यहाँ कर देता हूँ मैं एयर पॉल्यूशन को भी। उसके बाद एक टॉपिक है जो कि है आपका ग्लोबल टेररिज्म, ठीक है। ये सदाबहार टॉपिक है ये, ठीक है, जनरल टॉपिक्स में ही है, ये हर बार घूमते फिरते एक दो इसी के अंदर ही पूछ ही लिया जाता है, तो आप इसको देख लेना इस टॉपिक के। उसके बाद importance of games and sports in daily life, ठीक है। तो ये इसको भी, ये भी जनरल टॉपिक के अंदर ही है, इनको थोड़ा सा प्रिपेयर कर लेना आप, ठीक है। इसके बाद इंटरनेशनल योगा डे के ऊपर अगला मैं लिख देता हूँ यहाँ पे इंटरनेशनल योगा डे, वो भी आप देख सकते हैं यहाँ पे। इंटरनेशनल योगा डे मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, इंटरनेशनल योगा डे, ठीक है। इससे बहुत बार जनरल के भी क्वेश्चन तैयार हो जाते हैं कि इंटरनेशनल योग डे कब कब पहली बार इवेंट हुआ था, 2015 में हुआ था, और हम इस साल कौन सा मनाने वाले हैं योग डे, ठीक है। लाइक इससे थोड़ा रिलेवेंट क्वेश्चन आ जाते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन, अगला टॉपिक है आपके लिए कोविड नाइन्टीन के इम्पैक्ट्स, ठीक है, impacts on world economy, world economy, और यहाँ पे वर्ल्ड इकोनॉमी की जगह भी इंडियन इकोनॉमी दे सकता है, ठीक है। तो इसका थोड़ा सा ध्यान रखना इन दोनों के ऊपर, कोविड नाइन्टीन के ऊपर प्रिपेयर कर लेना एक बार आप लोग, because ये लास्ट वाले में आ चुका है बट फिर भी स्टिल इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नाइन्थ नंबर टॉपिक है आपके लिए इसरो, ठीक है। इसरो को अच्छे से तैयार कर लेना because ये भी जनरल टॉपिक्स नहीं है, इसके लिए भी आपको पढ़ना पड़ेगा। अगर आप पढ़े रहोगे तो ही इस पर काम कर पाओगे। कोविड के ऊपर भी अगर आप पढ़े रहोगे तो ही काम कर पाओगे। और जब आता है ना अगर कोविड नाइन्टीन के बारे में, मैं थोड़ा स्किप कर गया था, जब कोविड नाइन्टीन के बारे में आता है तो डायरेक्ट इसका आप इकोनॉमी पे इफेक्ट और ये नहीं बताना है, पहले आपको इंट्रोडक्शन देना है कि कोविड कब आया था, फर्स्टली कौन से सिटी में ये मिला था, तो पहले वहाँ से स्टार्ट कर स्टार्ट करने के बाद फिर आपने इसके बाद बताना है कि भाई कोविड में क्या-क्या चीज़ें हुई थी, और फिर आना है आपको कि भाई कैसे इम्पैक्ट किया है इसने पूरे वर्ल्ड इकोनॉमी को और इंडियन इकोनॉमी को as well as Indian economy को। जब आप वर्ल्ड इकोनॉमी के बारे में बात करेंगे तो उसके, उसके अंदर आप इंडिया के भी टॉपिक्स डाल सकते हैं, बट ये कोशिश करना है सिर्फ इंडिया का नहीं डालना है, पूरे वर्ल्ड के बारे में बात करना है, सिर्फ इंडिया के ऊपर वहाँ नहीं आना, because अगर आप सिर्फ इंडिया के ऊपर आते हो तो फिर थोड़ा टॉपिक से आप हटके हो जाओगे, ठीक है। उसके बाद एक जनरल टॉपिक है city life and village life. इसके बाद ग्यारहवां नंबर होगा आपके लिए टेररिज्म इन इंडिया। ये जनरल टॉपिक्स में ही है, बहुत बार इससे क्वेश्चंस आते रहते हैं और घूमते फिरते ग्लोबल टेररिज्म और इनके ऊपर क्वेश्चन आते रहते हैं, ठीक है। तो इनको थोड़ा अच्छे से देख लेना आप लोग, थोड़ा एक बार लिख के प्रैक्टिस कर लेना। उसके बाद अगला हो सकता है आपके लिए लाइफ ऑन मार्स। तो आजकल मंगल ग्रह काफ़ी चर्चे में है, तो लाइफ ऑन मार्स हमने भी आ, मार्स के बारे में आ, एक हमने सैटेलाइट भेजा था यहाँ से। तो जब इसके बारे में आप लिखते हो लाइफ ऑन मार्स के बारे में, तो पहले आप बताना कि भाई अपने इसरो ने एक सैटेलाइट भेजा था मार्स के लिए, ठीक है। तो उसके बारे में थोड़ा डिटेल्स देना, उसके बाद फिर स्टार्ट करना। ये जनरल टॉपिक्स में नहीं, इसको पढ़ना पड़ेगा आपको, आप नॉर्मली नहीं लिख सकते हो यहाँ पे। और इसके बाद चलते हैं हम थर्टीन नंबर के तरफ। थर्टीन नंबर टॉपिक क्या होगी आपकी? थर्टीन नंबर टॉपिक भी काफ़ी बर्निंग टॉपिक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी, इंडिया चाइना रिलेशन, ठीक है, ये काफ़ी बर्निंग टॉपिक है। और एक नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ भी आप रिलेशन देख सकते हो, एक टॉपिक और रिलेशन of India with its neighbouring country, ठीक है, नेबरिंग कंट्री, ये देख सकते हो, ये भी एक थोड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। इसमें सारे तुम्हारे, अ, जितने भी नेबरिंग कंट्रीज हमारे वो सारे आ जाएंगे यहाँ पे, जैसे अपना बांग्लादेश हो गया, नेपाल हो गया, श्रीलंका हो गया, क्या इनके साथ है, पाकिस्तान हो गया, इनके साथ हमारा कैसा रिलेशन है, ठीक है। और इंडिया नेपाल रिलेशनशिप भी, अ, आ सकता है, इसके ऊपर भी थोड़ा जोर दे सकते हैं आप। तो, अ, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक, टॉपिक्स थे मैं उनके ऊपर एक बार स्टार कर देता हूँ, ये मेरे तरफ से इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए। अ, उसके बाद आपका ये जो सेकंड वाला टॉपिक मैंने बताया था, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अ, सेकंड टॉपिक था हमारा न्यू एजुकेशन पॉलिसी, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में ही है, मैंने स्टार कर दिया इसको। ग्लोबल वार्मिंग भी इंपॉर्टेंट में ही है because questions आते रहते हैं इससे यार, अ, कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट नहीं है। टेररिज्म भी थोड़ा इंपॉर्टेंट है, तो इन सबको थोड़ा आप अच्छे से देख लेना और जितने हैं उसके ऊपर एक बार आप लिख लोगे तो थोड़ा अच्छा रहेगा आपके लिए, उसमें लिखने के लिए आपको कोई, अ, इश्यूज़ नहीं आएंगी। और, अ, फाइनली यही है, ऑल the best आप लोगों के लिए। अगर किसी को कोई इंग्लिश रिलेटेड नोट्स चाहिए या, अ, सी जी ए टी रिलेटेड कुछ भी चाहिए तो आप, मैंने पहले भी नंबर दे चुका हूँ, मैं फिर भी यहाँ पे एक बार लिख देता हूँ, आप एक बार कांटेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो please do like and subscribe my channel. और अगर किसी को कोई डाउट्स हो या कोई भी चीज़ हो तो कभी भी व्हाट्सअप करके आ सकते हो आप, या फिर नॉर्मल, अ, कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। हाँ, बट लाइक करना ना भूले यार, आप लोग वीडियोस तो वॉच करते हो बट लाइक नहीं करते, थोड़ा लाइक करोगे तो मेरा भी बूस्टअप होते रहता है। So thanks for watching my video. जय हिंद।